नमस्कार आज के समसामाईकी में आपका स्वागत है आने वाले प्रतियोगी परिच्छाओं के दिश्टिकों से देश दुनिया में घटित होने वाले महत्पुन जनकारी इस प्रकार है केंदर सरकार ने देश ब्यापी लॉगडाउन को चार मई से दो हपते के लिए और आगे बढ़ा दिया है अब सत्रा मई तक देश भर में लॉगडाउन रहेगा इस दोरान कुछ छूट भी दिया गया है केंदर वर राज सरकारों ने जीले के हिसाब से जोखिम का अंगलन किया है और उसके आधार पर योजना बनाई है Center for Monitoring Indian Economic की सर्वे रिपोर्ट के अनुसार देश में कुरोना महमारी के कारण अप्रेल 2020 में बेरोजगारी दर 14.8 प्रतिसत से बढ़कर 23.5 प्रतिसत पर पहुच गई है सर्वे के अनुसार देश भर में बेरोजगारी के मामले में केंदर सासित प्रदेश पूरू चेरी सीर्स पर है यहां बेरोजगारी दर 75.8 प्रतिसत पर पहुच गई है राज्यों में 49.8 प्रतिसत के साथ तमिलनाडू दूसरे और 47.1 प्रतिसत के साथ जहारकन तीसरे अस्थान पर है वहीं देश में सबसे कम बेरोजगारी दर पंजाब में दर्ज किया गया है पंजाब में बेरोजगारी दर 2.9 प्रतिसत है सर्वेक अनुसार अप्रेल 2020 में सहरी छेतर में बेरोजगारी दर 24.95 प्रतिसत रही जबकि ग्रामीन छेतर में बेरोजगारी दर 22.89 प्रतिसत रही ICC ने टेस्ट वन डे तथा T20 की सलाना रैंकिंग जारी किया है आस्ट्रेलिया टीम इंडिया को हटा कर टेस्ट की नमबर एक टीम बन गई है दूसरे अस्थान पर न्यूजिलेंड है जबकि तीसरे अस्थान पर टीम इंडिया है आस्ट्रेलिया T20 में भी प्रतम अस्थान पर है वन्डे में इंगलेंड की टीम पहले नमबर पर बरकरार है लॉक्टाउन में हसे लोगों की घर बापसी के लिए रेलवे ने स्रमिक स्पेशल ट्रेन शुरू की है एक माई को तेलंगाना के लिंगम पल्ली से लगभग एक हजार यात्रियों को लेकर जारखन के हटिया के लिए पहली ट्रेन रवाना हुई 22 मार्च को जनता कर्फ्यू के बाद 40 दीन में पहली बार यात्री ट्रेने चली है स्रमिक स्पेशल ट्रेनों में दूसे राज्यों में हंसे प्रवासी मजदूरों, प्रयटकों, छात्रों और अन्य लोगों को ही सफर करने की इजाज़त होगी बागी कोई इन में सफर नहीं कर सकेगा तो यह था अब तक की अदतन जानकारी अब बारी है इस विसाय से अगामी परिक्षाओं में पूछे जानने वाले संभावित प्रश्णों की तो इस विसाय से निमलिखित बहु वैकल्पिक प्रस्ण पूछे जा सकते हैं प्रश्णख्या एक हाल में जारी ICC रैंकिंग में टेस्ट क्रिकेट में भारत का कौन सा अस्थान है सही उत्तर है तीसरा प्रशंख्या 2. हाल ही में जारी ICC रैंकिंग में टेस्ट क्रिकेट में तथा T20 में प्रतम अस्थान पर कौन है? सही उत्तर है आस्ट्रेलिया प्रशंख्या 3. हाल ही में जारी ICC रैंकिंग में वंडे में प्रतम अस्थान पर कौन है? सही उत्तर है इंग्लैंड सही उत्तर है स्रमिक इस्पेशल ट्रेन सेंटर फर मॉनिटरिंग इंडियन इकोनॉमिक की सर्वे रिपोर्ट के नुसार अप्रेल 2020 में सबसे कम किस राज में बेरुजगारी दर्ज किया गया सही उत्तर है पंजाब प्रशंख्या 6 सेंटर फर मॉनिटरिंग इंडियन इकोनॉमिक की सर्वे रिपोर्ट के नुसार अप्रेल 2020 में भारत का बेरुजगारी दर्ज कितना दर्ज किया गया सही उत्तर है 23.5 प्रतिशत प्रशंख्या 7 तीन मई को समाप्थ हो रहे दूसरे चरन का लॉगडाउन को कब तक बढ़ा दिया गया है सही उत्तर है 17 मई तक तो इसी के साथ समसामाईकी का यह कारगरम समाप्थ होता है धन्यवाद